हाय एवरीवन, आज के वीडियो में हम देखेंगे भाप लेने के क्या फ़ायदे हैं। I am sure ये तरीका सभी लोगों ने अपनाया होगा, क्योंकि सर्दी में भाप लेना एक बहुत ही पुरानी और सदियों से प्रैक्टिस की जाने वाली घरेलू उपाय है। तो पहले देखते हैं ये स्टीम थेरेपी हमारे बॉडी में काम कैसे करता है। जब हम गर्म पानी की भाप लेते हैं, तब वो गर्म हवा हमारे नेजल पैसेजेस ओपन करती है। हमारे गले में जो म्यूकस है, उसे डिसॉल्व करके जो गले में सूजन है, उसे कम कर देती है। इससे हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है। गर्म पानी की भाप से म्यूकोजल सिक्रीशन भी बढ़ जाता है, जिससे हमारे एयरवेज ओपन हो जाते हैं। इससे गर्म हवा हमारे म्यूकस मेम्ब्रेन को ड्राई होने से बचाती है। अब देखते हैं भाप लेने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। भाप से जो गर्म और मॉइस्ट एयर हम इनहेल करते हैं, उससे हमें साइनस कंजेशन और सिरदर्द से राहत मिलती है। इससे हमारे throat irritation and sinus congestion जल्दी क्लियर हो जाता है। ठंडी के मौसम में जिन लोगों को सीओपीडी और अस्थमा जैसी बीमारी है, उन लोगों को सांस लेने में तकलीफ बढ़ जाती है। उन लोगों के लिए ये स्टीम इनहेलेशन बहुत ही फायदेमंद होता है। गर्म भाप नेजल पैसेज को ओपन करके उनकी सांस लेने की प्रॉब्लम कम कर देती है। गर्म पानी से भाप लेते समय जो हमें पसीना आता है और जो गर्म भाप है, इन दोनों की कॉम्बिनेशन से हमारे ब्लड वेसल्स भी डायलेट यानी चौड़े हो जाते हैं। इससे हमारे फेस में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है। ये ब्लड फ्लो हमारे त्वचा को पोषण देता है और ऑक्सीजन सप्लाई भी बढ़ा देता है। इससे हमारे स्किन को नेचुरल और हेल्दी ग्लो मिलता है। फेस स्टीमिंग से जो हमारे स्किन के अंदर जो एक्ने कॉजिंग बैक्टीरियाज है, डेड सेल्स है और बाकी धूल है, उसे निकाला जा सकता है। इससे हमारी स्किन क्लियर हो जाती है। चेहरे पे भाप लेने से हमारे बॉडी के natural moisturiser sebum and oil production बढ़ जाता है। इससे हमारे स्किन सॉफ्ट और हाइड्रेट हो जाती है। तो ये जो नेचुरल ऑयल हमारे सीबेशियस ग्लैंड से निकलता है, वो हमारे स्किन को और हेयर को चिकना बना देता है। अगर ये सीबम ग्लैंड में ही ट्रैप हुआ तो उसे बैक्टीरिया को ग्रो होने के लिए एक प्रॉपर एनवायरनमेंट मिल जाता है और इसी वजह से हमारे फेस पे पिंपल्स बढ़ जाते हैं। भाप लेने से हमारे स्किन केयर प्रोडक्ट्स का अब्जॉर्प्शन भी बढ़ जाता है। जो ओपन पोर्स है स्किन पे, उनका परमिएबिलिटी बढ़ जाता है, जिससे कोई भी क्रीम या सीरम का अब्जॉर्प्शन भी बहुत अच्छे से होता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि भाप लेना हर कोई अफोर्ड कर सकता है और ये एक इजीली अवेलेबल चीज़ है। भाप लेने के लिए हमें पानी एक बर्तन में लेकर उसे सिर्फ गर्म करना है।
और आजकल बहुत सारे लोगों का एक सवाल है, क्या भाप लेने से सच में कोरोना वायरस को ख़त्म किया जा सकता है? तो नहीं, ये एक गलत अफवाह है। स्टीम लेने से कोरोना जैसे वायरस का अंत नहीं होता। बट क्लिनिकल ट्रायल्स में देखा जा रहा है कि स्टीम लेने से कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स में वायरल शेडिंग कम हो रही है। और ये वायरल शेडिंग कम करने के लिए पेशेंट्स को 20 मिनट स्टीम लेनी होगी 10 दिन के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये इन्फॉर्मेशन अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करने ना भूलें। Stay safe guys, thank you.